हेलो फ्रेंड्स, मैं चक्रपाणि पांडे अपने यूट्यूब चैनल Humari Pushp Vatika Gonda पे आप सबका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, आज कई दिनों के बाद मैं फिर से एक नए वीडियो को लेकर उपस्थित हुआ हूँ और आशा करता हूँ कि जब आप इस वीडियो को अंत तक देखेंगे तो आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगा। दोस्तों, आज मेरे पास एक ऐसा पौधा है जिसके बारे में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। ये सामने देखें, ये नीले रंग के खिले हुए सुंदर सुंदर फूल, ये कलियाँ, ये जो आप देख रहे हैं ये बड्स हैं इसकी। और इधर ये देखिए खूब सारी कलियाँ, ढेरों सारी कलियाँ ये खिली हुई हैं। और जब इसे किसी गमले में आप लगाते हैं तो ये पूरा का पूरा गमला भर जाता है। दोस्तों, ये एक पेरेनियल प्लांट है, इसको कटिंग से भी उगाया जा सकता है। ये हार्डी प्लांट भी है। और दोस्तों, आपसे क्या कहें, इसका नाम तो बेगम बहार है। बेगम बहार नाम इतना सुंदर है तो फूल कितना सुंदर होगा। मैं चाहता हूँ कि इसे आप अपने गमले में स्थान दीजिए। इसको आप अपने पास की नर्सरी से लेके आइए। अगर आपके पास पहले से लगा हुआ है तो इसकी प्रॉपर तरीके से देखभाल कीजिए और निश्चित रूप से अपने नाम के अनुसार ये पौधा आपको रोज़ प्रसन्नचित्त रखेगा, खुश रखेगा। दोस्तों, इसके लगाने के कुछ नियम हैं, कुछ चीज़ें हैं। आज वो सारी चीज़ें मैं आपके सामने शेयर करने वाला हूँ। बहुत मेहनत का काम नहीं है, थोड़ा सा ध्यान देंगे तो ये पौधा आपके बगीचे में, आपके टेरेस गार्डन पर चार चाँद लगा देगा। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहला होता है, चूँकि मार्च का ये अंतिम दिन है, आज इकतीस तारीख है, तो सबसे पहले सनलाइट की प्रॉब्लम। अब धूप तेज़ हो रही है, टेम्परेचर धीरे धीरे थर्टी थर्टी फाइव को क्रॉस कर रहा है, तो इस पौधे को अब आप सेमी शेड एरिया में रखेंगे। सालों साल चलने वाला ये पौधा है, इसको आप semi shade semi shade area में प्रोवाइड करेंगे, जहाँ पर इसको धूप भी मिलेगी और इसको छाँव भी मिलेगी। यदि आपके घर में आसपास पेड़ लगे हुए हैं तो पेड़ के नीचे रख दीजिए, कहीं छाँव है वहाँ रख दीजिए और इस पौधे के अनुसार इसको सनलाइट प्रोवाइड कीजिए। जाड़ों में इसे फुल सनलाइट की आवश्यकता होती है, किंतु गर्मियों में इसे हम पूरी सनलाइट न दे करके कुछ ही समय की सनलाइट देंगे, इसलिए हम इसे सेमी शेड एरिया में रखेंगे। पहली बात सनलाइट की हो गई। दूसरी बात आती है पॉट की। हम किस तरह के पॉट में इसको लगाएं। दोस्तों, अच्छा हो कि आपके पास क्ले पॉट हो, यानी मिट्टी का कोई गमला हो तो ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन मेरे पास मिट्टी का गमला नहीं है तो मैं हमेशा प्लास्टिक के गमलों में हर पौधे को लगा के दिखाता हूँ और मेरे हर पौधे खूब अच्छे तरीके से प्लास्टिक के गमले में चल रहे हैं। ये हल्के भी होते हैं, सस्ते भी होते हैं और इनको उठाने में भी कम समय लगता है। देखिए बहुत हल्का है ये और इसमें मैंने प्रॉपर तरीके से होल कर रखे हुए हैं, क्योंकि कोई भी पौधा आप लगाते हैं उसके लिए वेल ड्रेन सॉइल चाहिए, तो वेल ड्रेन सॉइल इसके लिए भी चाहिए। आइए देखते हैं कि इसके सॉइल में हम कौन-कौन सी चीज़ें मिला सकते हैं या हमें मिलाना है। बहुत ध्यान से देखिएगा, आराम आराम से आपको मैं वीडियो बना के दिखा रहा हूँ। इन्हीं में से पौधे को मैं लगाऊंगा। ये नर्सरी से लाए हुए सारे पौधे हैं। बहुत दिनों से सोच रहा था इसके ऊपर वीडियो बनाऊं, लेकिन कुछ कारणवश समय नहीं मिल पा रहा था, मैं नहीं बना पा रहा था। ये मेरे पास एक तसला है जिसमें मैं अपना ये जो इसके लिए गार्डन सॉइल है वो तैयार करूंगा। सबसे पहले आप जानते हैं हमेशा की तरह कि आप हम गार्डन सॉइल लेंगे, अपने बगीचे की कोई मिट्टी लेंगे और इसकी जो मात्रा होगी वो 50% होगी, यानी जितना भी हम इसमें डालेंगे कोई चीज़ उसका लगभग 50% मिट्टी ही रहेगी। तो ये मैंने 50% मिट्टी को ले लिया। हमेशा की बात मैं आपको बताता हूँ कि मिट्टी को आप खूब अच्छे तरीके से हाथों से सान लीजिए इस तरीके से, और जो भी अनावश्यक रूप से चीज़ें इसमें पड़ी हुई हैं जो हमारे पौधे को नुकसान पहुंचा सकती हैं उनको आप बीन के अलग कर दीजिए। अगर आपके गमले में सारे सॉइल बनाने के बाद किसी चीज़ की कमी रह जाती है, गमला खाली रह जाता है, तब आप इसमें मिट्टी फिर से मिला सकते हैं। ये देखिए इन चीज़ों को हमने हटा दिया यहाँ से, ज़रूरत होगी तो फिर हम ले लेंगे और मिला लेंगे। ये हमारी मिट्टी है गार्डन सॉइल तैयार हो गई। ये 50% रहेगा, ये नॉर्मल गार्डन सॉइल है। परस-, परसेंटेज की जब मैं बात करता हूँ तो कोई नापने वाली चीज़ से आप इसको नाप लीजिए। अगर नहीं नापते हैं तो आप एक अंदाज़ा लगाइए कि हम इसमें कितना कर सकते हैं। वैसे अब जब मैं वीडियो बनाऊंगा तो मेजरमेंट बना के आपको दिखाऊंगा कि इस, इस मेजरमेंट में आपको इस अनुपात में आपको लेना है। अभी मैं परसेंटेज में बता रहा हूँ, तो ये 50% नॉर्मल गार्डन सॉइल आपको लेनी है। फिर इसके बाद क्या है, सॉइल को वेल ड्रेन बनाने के लिए सबसे अच्छा रोल होता है रेत का, या इसको सैंड बोलते हैं। ये मेरे सामने रखी हुई है ब्राउन कलर की। इसको, इसके, इसको डालने से फ़ायदा ये होता है कि पानी नहीं रुकता है और साथ ही साथ पौधे को यदि हम समय पे पानी नहीं दे पाते हैं तो ये हमारे, हमारा जो सॉइल है उसको खूब अच्छे तरीके से मॉइस्ट रखता है। इसकी जगह पे आप चाहें तो आप कोकोपीट भी मिला सकते हैं, लेकिन इसकी संख्या होगी लगभग हम रखेंगे 25%।
ये 25 परसेंट मैंने रेत मिला ली। अब इसको हम और चीज़ डालने से पहले खूब अच्छे तरीके से इसको मिला देंगे। ये सारी चीज़ें जब मिल जाएंगी तब आपका सॉइल बहुत अच्छे तरीके से तैयार हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों 25 और 50 परसेंट सेवेंटी फाइव परसेंट हो गया। अब बाकी 25 परसेंट में हम अपने अनुसार और अपने जो भी हम सोच सकते हैं या मेज़रमेंट के अनुसार, इस गमले के अनुसार हम चीज़ें मिलाएंगे। सबसे पहले अब इसमें हम डालेंगे तीसरा चीज़ लीफ कंपोस्ट। ये बहुत ही अच्छी खाद होती है। अगर आपके पास लीफ कंपोस्ट नहीं है तो परेशान मत होइए। कच्ची पक्की सड़ी हुई गोबर की खाद अथवा जिसको छान करके आप प्रयोग करेंगे, अथवा वर्मी कंपोस्ट अथवा काऊ डंग मन्योर को आप प्रयोग कर सकते हैं। तो इसको हम पूरा मिला देंगे इसमें। ये हो गया हमारा लगभग 15 परसेंट ये मिला दिया। अब 10 परसेंट चीज़ें बाकी हैं जो इसमें हम मिलाएंगे, वो हमारा होगा जो हम हमेशा मिलाते रहते हैं कम मात्रा में नीम खली पाउडर। ये बहुत ही अच्छा होता है पौधों में किसी भी तरह का फंगस वगैरह लगने के लिए। ये मैंने लगभग एक मुट्ठी मिला दी इसमें। फंगस वगैरह लगने से बचाता है पौधों को, जड़ों को नियंत्रित करता है। इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे बोन मील। बहुत ही अच्छी चीज़ है बोन मील। बोन मील क्या करती है, रिच फास्फोरस है ये। ये रिच फास्फोरस प्रदान करती है और इस पौधे के लिए रिच फास्फोरस की ज़रूरत बहुत अधिक है। तो ये हम दो चम्मच भर के इसमें मिला देंगे। अब हमारा ये पूरी तरीके से जो हमारा सॉइल था इस पौधे के लिए तैयार हो गया। अब इसको हम अच्छी तरीके से मिलाएंगे। पौधा लगाने में हड़बड़ी मत कीजिए, हो सके तो कोई म्यूज़िक लगा करके सामने रख लीजिए, फिर पौधे को लगाइए ताकि आपका भी मन प्रसन्न रहे और लगाने जो जिस पौधे को आप लगाते हैं वो भी खूब प्रसन्न होकर के गाने को सुनते हुए अपना रोपण कराए। आप तीन चार दिन अपने लगाए हुए पौधे को संगीत सुनाइए, देखिए कितना लाभ मिलता है आपको। ये भी हमारी तरह जीव ही हैं। अब देखिए इन छेदों को ढकने के लिए, क्योंकि हमें फिर बेल ड्रेन बनाना है, हमने ये जो पत्थर लिए थे इन पत्थरों को मैंने इसमें डाल दिया।
ये हमने पत्थर डाल दिया। अब इसमें आधा गमला में हम इसको भरेंगे। ये आधा गमला ही हम भरेंगे। आधा गमला हमने भर दिया। अब हम क्या करेंगे, इस पौधे में से एक पौधा हम चॉइस करेंगे, ये वाला। देखिए कितना सुंदर पौधा है, कलियों से भरा हुआ है। हम सारे पौधे इस पॉट में लगाएंगे, लेकिन आपको दिखाने के लिए इस पौधे को हम यहाँ लगाएंगे। धीरे धीरे पुश करना हो तो पुश कीजिए, नहीं तो मेरा तो यही रहता है कि इसको काट दीजिए पॉलीथीन को, और रूट इसकी डिस्टर्ब ना होने पाए। ये देखिए रूट है पूरी तरीके से, इसकी रूट अगर डिस्टर्ब नहीं होगी तो पौधे को आपको बहुत ज़्यादा इधर उधर रखने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ी सी मिट्टी ऊपर से हटा लीजिए और फिर इस पौधे को आप लगा दीजिए। अभी मैं इसको सीधा करके आपको लगा के दिखाता हूँ, रूट डिस्टर्ब नहीं होगी। ये पौधा इस तरह से होगा। ये देखिए आप। अब बचे हुए मीडिया को इसमें हम डाल देंगे। देखिए आप, जितना मीडिया बनाया था उस हिसाब से ये मीडिया इस गमले के लिए पर्याप्त है। जब भी आप कोई पौधा लगाइए दोस्तों तो लड़ाई झगड़ा करके मत लगाइए, घर में तनाव हो तो मत लगाइए, खुशी मन से लगाइए, ताकि पौधे को भी जब आप लगाइए तो उसे लगे कि हमें जो लगा रहा है वो बहुत ही खुश है, प्रसन्न है और हमें एक ऐसे स्थान पे प्लेस कर रहा है जहां हम इनके लिए बहुत सारी फ्लावरिंग करें। शेष बचे हुए भाग को हम ऐसे डाल देंगे, हमेशा मैं डालता हूँ, और ये सारी चीज़ों को ऐसे ऐसे हिला के हम बराबर कर देंगे। ये एक सेंटीमीटर की जगह हम छोड़ के रखेंगे क्योंकि हमें खाद और पानी देना पड़ता है। दोस्तों ये हो गया हमारा पौधे का रोपण। लेकिन एक ख़ास बात है, जो भी फर्टिलाइज़र इसमें हम देंगे वो एक हफ्ते के बाद देंगे। अभी हम इसमें पानी देंगे, इसको छोड़ देंगे। लेकिन अब चूंकि हमें आपको बताना है कि इसमें कौन-कौन से फर्टिलाइज़र हमें देना है, तो आइए उस फर्टिलाइज़र की बात करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एन पी के उन्नीस उन्नीस। इसका हम बहुत ही थोड़ा भाग, ये देख लीजिए, ये इतना हम ले लेंगे, यहाँ डाल देंगे। फिर हम लेंगे एप्सम साल्ट, मैग्नीशियम सल्फेट के नाम से इसको जानते हैं, एप्सम साल्ट लेंगे। इस पौधे को एसिडिक सॉइल पसंद है तो इसको भी हम लेंगे थोड़ा सा, ये देख लीजिए। शुरुआत के दौर में बहुत ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइज़र का प्रयोग मत कीजिए। अब हमें लेना है एम ओ पी पोटास।
ये पौधों के रूट को डेवलप करेगा, साथ ही साथ नई नई कलियाँ बनाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा हमें फ्लावरिंग प्रदान करेगा। इतना मैंने डाल दिया। अब हम इसको मिला लेंगे आपस में। देखिएगा दोस्तों, इसको आपस में मिला लीजिए। इसको ऐसे चम्मच से ले करके गमले के चारों ओर ऐसे ऐसे आप डाल दीजिए, जड़ से थोड़ा दूर ऐसे ऐसे आप डाल दीजिए। इसी चीज़ को आप पंद्रह दिन में एक बार रिपीट करेंगे। इसको मिलाने के बाद थोड़ा सा हम हाथों से इस मिट्टी को ढक देंगे, इस फर्टिलाइज़र को ढक देंगे। अब इसमें हम पानी देंगे। एक चीज़ और दोस्तों, अगर आपके पास है किसी भी प्रकार का, किसी भी प्रकार का कोई भी रोज़ फर्टिलाइज़र है जो आप गुलाब में डालते हैं, तो वो भी कम से कम दो चम्मच आप इसमें डाल सकते हैं। किसी भी प्रकार का रोज़ फर्टिलाइज़र है तो इसमें डाल सकते हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी आप हज़ारे से डालिए, और अगर हज़ारा नहीं है तो मग से डालिए, लेकिन उसमें आप हाथ लगा लीजिए। पहली बार में पानी हम इतना इसमें देंगे कि ये पूरा गमला पानी से भर जाए जहाँ तक खाली है। थोड़ी देर रुकेंगे, फिर पानी की अगर आवश्यकता होगी तो फिर पानी हम देंगे इसको। देखिए ये मैंने पानी भर दिया। अब हम थोड़ी देर इंतज़ार करेंगे कि यह पानी पूरी तरीके से अंदर की ओर चला जाए। ये गमला, ये जो हमने मीडिया बनाई है, उस मीडिया में पानी ये सोख ले। बहुत लोग कहते हैं कि जब तक नीचे से पानी न निकले तब तक आप, तब तक आप इंतज़ार कीजिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। वाटरिंग का विशेष ध्यान रखना है, ओवर वाटरिंग ना होने पाए। जब भी आप पानी डालें तो हाथों से इसकी मिट्टी की ऊपरी सतह को खुरच कर देख लें, तब इसमें पानी दें। ज़्यादा पानी देंगे तो ये फूल की कलियाँ जो हैं टूट टूट कर गिरने लगेंगी, पौधा पीला हो जाएगा। तो वाटरिंग करते समय ध्यान रखना है इसको पानी हम कब दें। अभी हम इसको छः से सात दिनों के लिए बिल्कुल शेड एरिया में रखेंगे। इसके बाद इसको हम सेमी शेड एरिया में ले आएंगे ताकि हमारा पौधा खूब हमें फ्लावरिंग करेगा। ये सारों साल चलने वाला पौधा है। जो भी इसमें ब्रांचेस सूख जाएं, जो भी कलियां समाप्त हो जाएं, उनको आप कटर की सहायता से निकालते रहें, फिर ये पौधा पूरी गोलाई में आपका खिल जाएगा। और इसके फूल देखिए, जैसे बेगम बहार नाम है वैसे बेगम बहार के नाम से बहुत ही अच्छा फूल है। इसको हम लोग टीपू सुल्तान के भी नाम से जानते हैं। तो दोस्तों ये देखिए धीरे धीरे सारा पानी अंदर की ओर चला गया। अभी हम थोड़ा पानी इसमें और देंगे ताकि पूरा जो, पूरा जो मिट्टी है वो मॉइस्ट हो जाए एक बार। और थोड़ा सा पानी और डालते हैं इसमें हम, और फिर हम आपको कुछ बातें बताते हैं।
इसमें किसी प्रकार के पेट्स का अटैक नहीं होता है, कोई भी कीड़ा मकोड़ा इसमें नहीं लगता है। यदि आपको ऐसा लगता है कि इसमें कोई पेट्स का अटैक हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ नीम ऑयल का स्प्रे करेंगे इसके ऊपर, वो भी एक एम एल नीम ऑयल एक लीटर पानी में घोल करके आप उसको प्रेस कर दीजिएगा हफ्ते में एक बार। और अगर आपको कोई प्रेस करना है, ऊपर से पानी डालने का शौक़ है, कलियां बने, तो आप भी कोई भी माइक्रोन्यूट्रेंट ले लीजिए, जैसे सी वीट ग्रेनुअल है या सी वीट लिक्विड है, दो एम एल लेकर के एक लीटर पानी में सप्ताह में एक बार भी इस पर छिड़काव कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज का ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल पर नए नए आए हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो मैं डालूं वो आप तक पहुंच सके। मेरे चैनल पर आने के लिए और मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।